नमस्कार दोस्तों, राजस्थान अध्ययन का भाग एक कर रहे थे, ras की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो इसमें हम लोगों ने जो पूर्व मध्यकाल में राजवंश जो थे प्रमुख, उनको किया था और उनका उदय कैसे हुआ था, इन सब के बारे में पढ़ा था। अब हम लोग मध्यकालीन राजस्थान के कुछ वंश के बारे में पढ़ेंगे, जैसे सिसोदिया वंश, कछवाहा वंश। तो इनका थोड़ा विस्तृत जो सीक्वेंस पढ़ेंगे, कौन-कौन से राजा आए, कौन-कौन से महान प्रतापी राजा थे इनमें भी, ठीक है, और जिन्होंने सल्तनत काल और उसके बाद मुग़ल काल इन लोगों से मैन पंगा लिया, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मध्यकाल में राजपूत शासकों और सामंतों ने मुस्लिम शक्ति को रोकने की समय-समय पर भरपूर कोशिश की। राजपूतों द्वारा अनवरत तीव्र प्रतिरोध का सिलसिला मध्यकाल में चलता रहा। सत्ता संघर्ष में राजपूत निर्णायक लड़ाई नहीं जीत सके। इसका मुख्य कारण राजपूतों में साधारणतः आपसी सहयोग का अभाव, युद्ध लड़ने की कमजोर रणनीति और सामंतवाद था। तो देखो, संघर्ष तो हुआ है राजपूतों और ये मुस्लिम शक्ति में, लेकिन मतलब कोई निर्णायक ये नहीं रहा कि हाँ मतलब प्रतिस्थापित ही हो गए। पहले पृथ्वीराज चौहान तृतीय थे, हम लोगों को पता है कि उन्होंने पूरा उस टाइम दिल्ली की राजगद्दी पे विराजमान थे, लेकिन तभी मुस्लिम शक्ति ने उन्हें मोहम्मद गौरी ने हटा दिया था। तो क्यों हट गए, उसके बाद भी कोई क्यों नहीं प्रतिस्थापित कर पाया मुस्लिम शक्ति को, इसका रीज़न इन्होंने बताया है कि आपसी सहयोग का अभाव था, युद्ध लड़ने की कमजोर रणनीति थी और सामंतवाद ज़्यादा था, ठीक है। और वैसे भी जहाँ पे बिखरा होता है वहाँ पे जीत की संभावनाएं कम होती हैं, ठीक है। यह सोचना उचित नहीं है कि राजपूतों के प्रतिरोध का कोई अर्थ नहीं निकला। राणा कुंभा एवं राणा सांगा के नेतृत्व में सर्वोच्चता की स्थापना राजपूताने में ही संभव हो सकी थी। यह स्मरण रहे कि आगे चलकर राणा प्रताप, चंद्रसेन और राज सिंह ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष जारी रखा। यद्यपि अकबर की राजपूत नीति के कारण राजपूताने के अधिकांश शासक उसके हितों की रक्षा करने वाले बन गए। मध्यकालीन राजस्थान को बौद्धिक अधिसृष्टि से पिछड़ा मानना इतिहास के तथ्यों एवं अनुभवों के विपरीत होगा। जिस वीरता प्रसूता वसुंधरा पर माघ, हरिभद्र सूरी, चंदवरदाई, सूरमल मीसण, कवि करणीदास, दुरसा आणा, नैणसी जैसे विद्वान लेखक तथा कौन कौन से लेखक, देखो कौन कौन से महान हैं, माघ हैं, हरिभद्र सूरी हैं, चंदवरदाई हैं, सूरमल मीसण हैं, करणीदास हैं, दुरसा आणा है और नैणसी, ये प्रमुख है। इनके बारे में पूछा भी जाता है, ठीक है। तो और कौन कौन से थे राजा? महाराणा कुंभा, राजा राजा राय सिंह, राजा सवाई जय सिंह जैसे प्रबुद्ध शासक अवतरित हुए हैं। वह ज्ञान के आलोक से कभी वंचित रही हो स्वीकार नहीं। जिस प्रदेश में रणवाकुरे जिस प्रदेश में रणबांकुरों में राणा प्रताप, राव चंद्रसेन, दुर्गादास जैसे व्यक्तित्व रहे हो, वह धरती यश से वंचित रहे, सोचा भी नहीं जा सकता। तो बिल्कुल वीरभूमि है राजस्थान। धरती धौरारी का इतिहास अपने आप में राजस्थान का ही नहीं अपितु तो भारतीय इतिहास का उज्ज्वल एवं गौरवशाली पहलू है। ये बात तो है, जो भारत की आन बान शान है वो किसने रखी थी उस टाइम राजस्थान में जो बची हुई थी मैन, बाकी तो हर जगह मुस्लिम शासकों का कब्जा हो गया था। मध्यकालीन राजस्थान के इतिहास में गुहिल, सिसोदिया, मेवाड़, कछवाहा, आमेर, जयपुर, चौहान, अजमेर, दिल्ली, जालौर, सिरोही, हाड़ौती इत्यादि के चौहान, राठौड़, जोधपुर और बीकानेर के राठौड़ इत्यादि राजवंश नक्षत्र भांति चमकते हुए दिखाई देते हैं। तो सबसे पहले अब हम लोग कहाँ से पढ़ते हैं? गुहिल सिसोदिया वंश से पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, स्टार्टिंग से देखते हैं क्या है। मेवाड़ के इतिहास में तेरहवीं शताब्दी के आरंभ से एक नया मोड़ आता है, जिसमें चौहानों की केंद्रीय शक्ति का ह्रास होना। ग्यारह सौ बानवे में चौहानों का वो ही मतलब मैन पृथ्वीराज चौहान तृतीय के जाने के कारण फिर तो उसके बाद कमज़ोर हो गया, बचा नहीं, ठीक है। अब चौहानों का केंद्रीय शक्ति का ह्रास हो गया और गुहिल जैत्र सिंह जैसे व्यक्ति का शासक होना बड़े महत्व की घटनाएं हैं। मेवाड़ के गुहिल शासक रत्न सिंह के समय चित्तौड़ पर दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। ये तो हम लोगों ने उसमें रानी पद्मिनी वाली कथा में पूरा सुना भी है इनका रतन सिंह के बारे में और अलाउद्दीन खिलजी और रानी पद्मिनी के बारे में ना। तो अलाउद्दीन के इस आक्रमण के राजनीतिक, आर्थिक और सैनिक कारणों के साथ रत्न सिंह की सुंदर पत्नी पद्मिनी को प्राप्त करने में लालसा भी बताया जाता है। ये कौन, मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत से आया था ये चीज़ें। पद्मिनी की कथा का उल्लेख मलिक मोहम्मद जायसी के पद्मावत नामक ग्रंथ से मिलता है। अलाउद्दीन के कारण आक्रमण के दौरान रत्न सिंह और गोरा बादल वीर गति प्राप्त हुए। इसमें एक और दो कैरेक्टर और बहुत वो माने जाते हैं, गोरा और बादल, चाचा और भतीजे थे और इनके रत्न सिंह के सेना में उच्च अधिकारी थे, ठीक है। तो उनकी वीरगाथा है। तथा पद्मिनी ने सोलह सौ स्त्रियों के साथ जौहर का आत्मोत्सर्ग किया, ठीक है, और रानी पद्मिनी ने जौहर किया था। तो ये सिसोदिया वंश का स्टार्टिंग का सबसे फेमस प्रकरण है। इसी समय अलाउद्दीन ने तीस हजार हिंदुओं का चित्तौड़गढ़ में कत्ल करवा दिया था। अलाउद्दीन ने चित्तौड़ जीतकर उसका नाम खिजराबाद कर दिया था। राजपूतों का यह बलिदान चित्तौड़ के प्रथम साके के नाम से प्रसिद्ध है। प्रथम साका कौन कहलाता है? यही जो राणा रतन सिंह और पद्मिनी के टाइम हुआ था, जिसमें गोरा बादल की वीरता एक अमर कहानी बन गई। आपको सुनना है कभी कुमार विश्वास की गोरा बादल की सुनना, बहुत बेहतरीन तरीके से उन्होंने सुनाई है उसको। आज भी चित्तौड़ के खंडहरों में गोरा बादल के महल उनके साहस और सूझबूझ की कहानी सुना रहे हैं। पद्मिनी का त्याग और जौहर व्रत महिलाओं को एक नई प्रेरणा देता है। गोरा बादल का बलिदान हमें यह सिखाता है कि जब देश पर आपत्ति आए तो प्रत्येक व्यक्ति को अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देश रक्षा में लग जाना चाहिए। ये नरेंद्र मिश्र थे, उनकी उन्होंने जो कविता लिखी थी ये कुमार विश्वास ने गाई है, तो आप लोग सुनना उनका। रतन सिंह के पश्चात सिसोदिया के सरदार खम्मीर ने मेवाड़ को दयनीय स्थिति से उभारा। अब रतन सिंह के बाद कौन आए? हम्मीर देव आए। वह राणा सांगा, राणा शाखा का राजपूत था। राणा लाखा के समय उदयपुर को की पिछोला झील का बांध बनवाया गया था, तो राणा लाखा के टाइम बनाया गया था पिछोला झील का बांध। लाखा के निर्माण कार्य मेवाड़ की आर्थिक स्थिति और संपन्नता को बढ़ाने में उपयोगी सिद्ध हुए। लाखा के पुत्र मोकल ने मेवाड़ को बौद्धिक और कलात्मक प्रवृत्तियों का केंद्र बनाया, जिसने चित्तौड़ के समीरेश्वर त्रिभुवन नारायण मंदिर के जीर्णोद्धार द्वारा पूर्व मध्यकालीन तक्षण कला के नमूने का जीवित रखा। उसने एक लिंग जी के मंदिर के चारों ओर परकोटा बनवाकर उस मंदिर की सुरक्षा की समुचित व्यवस्था की। ठीक है, मोकल ने। ठीक है, अब मोकल के पुत्र कौन हुए? राणा कुंभा हुए। राणा कुंभा का काल मेवाड़ में राजनीतिक, साहित्यिक और सांस्कृतिक उन्नति के लिए जाना जाता है। कुंभा को अभिनव भरताचार्य, हिंदू सुरताड़, चाप गुरु, दानगुरु आदि विरोधों से संबोधित किया जाता है। कौन कौन? अभिनव भरताचार्य, हिंदू सुरताड़, चाप गुरु, दान गुरु। ठीक है, राणा कुंभा ने चौदह सैंतीस में सारंगपुर के युद्ध में मालवा मांडू के सुल्तान मोहम्मद महमूद खिलजी खिलजी को पराजित किया था। तो सारंगपुर का युद्ध अभी हम लोगों ने देखो उसमें टेस्ट सीरीज जो कर रहे हैं उसमें आया हुआ था कि सारंगपुर का युद्ध कब हुआ था। तो इसमें क्या है, चौदह सैंतीस है। ठीक है, मैं मालवा मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी को पराजित किया था। तो ये किस किस के बीच हुआ था सारंगपुर का युद्ध हुआ था? ये राणा सांगा और महमूद खिल खिलजी के बीच में हुआ था। इस विजय के उपलक्ष्य में कुंभा ने अपने आराध्य देव विष्णु के निमित्त चित्तौड़ में नौ मंजिला प्रसिद्ध कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ का निर्माण कराया था। तो कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ का निर्माण किस जीत के उपलक्ष्य में करवाया था? ये सारंगपुर का जो युद्ध हुआ था इसमें जो जीत हुई थी। ठीक है, इस विजय के उपलक्ष्य में कुंभा ने अपने आराध्य देव वही कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया। कुंभा ने मेवाड़ की सुरक्षा के उद्देश्य से बत्तीस किलों का निर्माण कराया था, जिसमें बसंती दुर्ग, मचान दुर्ग, अचलगढ़, कुंभलगढ़ दुर्ग प्रमुख है। कुंभलगढ़ दुर्ग का ऊंचा भाग कटारगढ़ कहलाता है।
कुंभाकालीन स्थापत्य में मंदिरों का बड़ा महत्व है। ऐसे मंदिरों में कुंभ स्वामी, श्रृंगार चौरी का मंदिर चित्तौड़ में है ये, और मीरा मंदिर, एकलिंग जी, रणकपुर का मंदिर अनूठे हैं, ठीक है। कुंभा वीर, युद्ध कुशल, कला प्रेमी के साथ साथ विद्वान एवं विद्यानुरागी भी था। एकलिंग महत्व से ज्ञात होता है कि कुंभा वेद, कहाँ से पता चलता है कि कुंभा वेद, स्मृति, मीमांसा, उपनिषद, व्याकरण, साहित्य, राजनीति में बड़ा निपुण था, तो ये एकलिंग महात्म्य से ज्ञात होता है, ठीक है। इसके अलावा संगीत राज, संगीत मीमांसा एवं सूर्ण प्रबंध कुंभा द्वारा रचित संगीत ग्रंथ है। कौन कौन से हैं? संगीत राज है, संगीत मीमांसा है और सूर्ण प्रबंध कुंभ, ठीक है। कौन कौन से? संगीत राज है, संगीत मीमांसा है और सूर्ण प्रबंध, ठीक है। कुंभा ने चंडी शतक की व्याख्या, गीत गोविंद की रसिक प्रिया टीका और संगीत रत्नाकर की टीका लिखी थी। तो किस किस की टीका किस पे लिखी है? चंडी शतक की व्याख्या लिखी है और गीत गोविंद की रसिक प्रिया और संगीत रत्नाकर की टीका लिखी थी। कुंभा का दरबार विद्वानों की शरण स्थली था। उसके दरबार में मंडन प्रख्यात शिल्पी थे, कवि अत्रि, महेश, कान व्यास इत्यादि थे। कौन कौन थे इनके इसमें? मंडन थे, कवि अत्रि थे, महेश थे, कान व्यास इत्यादि थे, ठीक है। अत्रि और महेश ने कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना की है। किसने की है? अत्रि और महेश ने की है कीर्ति स्तंभ की रचना। और कान व्यास ने एकलिंग महात्म्य नामक ग्रंथ की रचना की है, ठीक है। इस प्रकार कुंभा के काल में मेवाड़ सर्वोन्मुखी उन्नति पर पहुंच गया था, ठीक है। अब आते हैं क्या मेवाड़ के वीरों में राणा सांगा का अद्वितीय स्थान है। कुंभा के बाद का कौन आ गए? अब पंद्रह सौ नौ में, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ अट्ठाईस तक में राणा सांगा आ गए, जिनका बाबर से सामना हुआ था, ठीक है। सांगा ने गागरोन के युद्ध में मालवा के महमूद खिलजी द्वितीय, खतौली के युद्ध में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पराजित कर अपनी सैनिक योग्यता परिचय दिया। तो गागरोन का युद्ध हुआ था मा, मालवा के महमूद खिलजी द्वितीय के साथ, खतौली का युद्ध हुआ था इब्राहिम लोदी, शायद सत्रह में हुआ है ये, पंद्रह सत्रह में, ठीक है। सांगा भारतीय इतिहास में हिंदू पद के नाम से विख्यात हैं। राणा सांगा खानवा के मैदान में राजपूतों का एक संघ बनाकर बाबर के विरुद्ध लड़ने गया था, परंतु पराजित हुआ। बाबर के श्रेष्ठ नेतृत्व एवं तोपखाने के कारण सांगा की पराजय। खानवा का युद्ध सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस परिणामों की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण रहा है। इसमें राजसत्ता राजपूतों के हाथों से निकलकर मुगलों के हाथों में आ गई। इसमें भी अगर आप जब मुगल काल पढ़ोगे तो बाबर के युद्धों का सीक्वेंस पूछा जाता है कि पानीपत का कब हुआ था, खानवा का कब हुआ था, चंदेरी का कब हुआ था, घाघरा का कब हुआ था, वो मरा कब था। तो इसके लिए एक निमोनिक्स भी है कि बाबर आया, पानी पी के, खाना खा के और चंदेरी का घाघरा पहन के मर गया। ठीक है, तो पानीपत छब्बीस, खाना खानवा का तो ये सत्ताईस हो जाएगा। उसके बाद चंदेरी पंद्रह सौ अट्ठाईस, घाघरा का घाघरा पहन के तो घाघरा का युद्ध उनतालीस उनतीस में और फिर पंद्रह सौ तीस में मर गया। ठीक है, यहीं से उत्तरी भारत का राजनीतिक संबंध मध्य एशियाई देशों से पुनः स्थापित हो गया। राणा सांगा अंतिम हिंदू राजा था जिसके सेनापतित्व में सब राजपूत जातियां विदेशियों को भारत से निकालने के लिए सम्मिलित हुई। सांगा ने अपने देश के गौरव रक्षा में एक आंख, एक हाथ और टांग गंवा दी थी। इसके अतिरिक्त उसके शरीर के भिन्न भिन्न भागों पर अस्सी तलवार, देखिए सांगा ने अपने देश के गौरव रक्षा में एक आंख, एक हाथ और टांग गंवा दी थी। इसके अतिरिक्त उसके शरीर के भिन्न भिन्न भागों पर अस्सी तलवारों के घाव लगे हुए थे। सांगा ने अपने चरित्र आत्मबल से उस जमाने में इस बात की पुष्टि कर दी थी कि उच्च पद और चतुराई की अपेक्षा स्वदेश रक्षा और मानव धर्म का पालन करने की क्षमता का अधिक महत्व है। ऐसे एग्जाम्पल हमारी हिस्ट्री में बहुत मिलते हैं, जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कुंवर सिंह का नाम मिलता है, और भी बहुत सारे इन्हीं का बाबर और गोरा बादल का, इनका कहा जाता है कि इनके सिर धड़ से अलग भी हो गए थे ना, तो भी तलवारें चल रही थी उनके हाथों से। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं हमारे भारत की हिस्ट्री में। ठीक है, सांगा के पुत्र विक्रमादित्य के विक्रमादित्य पंद्रह सौ इकतीस से पंद्रह सौ छत्तीस तक रहे के राजत्व काल में गुजरात के बहादुर शाह ने चित्तौड़ पर दो आक्रमण किए, जिसमें मेवाड़ को जन और धन की हानि उठानी पड़ी। इस आक्रमण के दौरान विक्रमादित्य की माँ और सांगा की पत्नी हाड़ी कर्मावती ने हुमायूं के पास राखी भेजकर सहायता मांगी। किसने? बहादुर, गुजरात के बहादुर शाह ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था और कर्मावती ने हुमायूं के पास राखी भेजी थी। ये हम लोग उसमें जब क्लास वन से लेके शायद फाइव या सिक्स तक की जो बुक्स है ना, उसमें एक जगह एक स्टोरी है इसकी रक्षाबंधन के लिए। तो ये बड़ी फेमस स्टोरी है कि इन्होंने जब हुमायूं को राखी भेजी थी, लेकिन हुमायूं ने देर कर दी थी आने में, सहायता मांगी, परंतु समय पर सहायता ना मिलने पर कर्मावती ने जौहर व्रत का पालन किया। कुंवर पृथ्वीराज के अनौरस पुत्र बड़वीर ने अवसर पाकर विक्रमादित्य की हत्या कर दी।
वह विक्रमादित्य के दूसरे भाई उदय सिंह को भी मारकर निश्चिंत होकर राज्य भोगना चाहता था, परंतु पन्नाधाय ने अपने पुत्र चंदन को मृत्युशैया पर लिटाकर उदय सिंह को बचा लिया था। ये भी बड़ी फेमस स्टोरी है। राजस्थान में इतनी कथाएं हैं ना, और जिनमें त्याग और बलिदान की, कि आप लोग अगर एक एक चीज़ पढ़ोगे ना तो रोम रोम वो हो जाता है। पन्नाधाय, इन्होंने अपने पुत्र को लिटा दिया था और उदय सिंह को बचा लिया था। शायद कोई टोकरी में पत्ते वगैरह रख के वो ये ले गए थे उनसे बचा के। चित्तौड़गढ़ से निकलकर कुंभलगढ़ पहुंचा दिया। इस प्रकार पन्नाधाय ने देश प्रेम हेतु त्याग का अनूठा उदाहरण प्रस्तुत किया, जिसका गान भारतीय इतिहास में सदियों तक होता रहेगा। अब महाराणा उदय सिंह आ जाएंगे। पंद्रह सौ सैंतीस से बहत्तर रहे। पंद्रह सौ उनसठ में उदयपुर की स्थापना की थी इन्होंने। इसके समय पंद्रह सौ सड़सठ से अड़सठ में अकबर ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, परंतु कहा जाता है कि अपने मंत्रियों की सलाह पर उदय सिंह चित्तौड़ की रक्षा का भार जयमल मेड़ मेड़तिया और फत्ता सिसोदिया को सौंप कर गिरवा की पहाड़ियों में चले गए थे। ठीक है, इतिहास लेखकों ने इसे उदय सिंह की कायरता बताया है। कर्नल टॉड ने तो यहाँ तक लिखा है कि यदि कर्नल टॉड ने यहाँ तक लिखा है कि यदि सा, सांगा और प्रताप के बीच में उदय सिंह ना होता तो मेवाड़ के इतिहास के पन्ने अधिक उज्जवल होते, परंतु डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा की राय में उदय सिंह को कायर दोष देशद्रोही कभी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उसने बड़बीर, मालदेव, हाजी खां पठान आदि के विरुद्ध युद्ध लड़कर अपने अदम्य साहस और शौर्य का परिचय दिया। अकबर से लड़ते हुए जयमल और फत्ता वीर गति को प्राप्त हुए। अकबर ने चित्तौड़ में तीन दिनों के कठिन संघर्ष के बाद 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ पर किला को फतेह कर लिया था। तो कब? अड़सठ में फतेह कर लिया था, 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को। अकबर द्वारा यहाँ कराए गए नरसंहार से आज भी उसका नाम कलंकित है। अकबर जयमल और फत्ता की वीरता से इतना मुग्ध था हुआ कि उसने आगरा किले के द्वार पर उन दोनों वीरों की पाषाण मूर्तियां बनवा कर लगवा दी। गजब है। चलो, उदय सिंह के पुत्र महाराणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540 को कटारगढ़ कुंभलगढ़ में हुआ था। ये भी बड़े फेमस हैं। उदय सिंह के पुत्र थे महाराणा प्रताप, ठीक है, तो कुंभलगढ़ में हुआ था। प्रताप ने मेवाड़ के सिंहासन पर केवल 25 वर्षों तक शासन किया, लेकिन इतने समय में ही उन्होंने ऐसी कीर्ति अर्जित की जो देश काल की सीमा को पार कर अमर हो गई। वह और उनका मेवाड़ राज्य वीरता, बलिदान, देशाभिमान के पर्याय बन गए। प्रताप को पहाड़ी भाग में कीका कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कीका।
ये शायद आया भी हो क्वेश्चन, ठीक है, जो स्थानीय भाषा में छोटे बच्चों बच्चे का सूचक है। अकबर ने प्रताप को अधी अधीनता में लाने के अनेक प्रयास किए परंतु निष्फल रहे। जहाँ भारत के तथा राजस्थान के अधिकांश नरेशों ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली, प्रताप ने वैभव के प्रलोभन को ठुकराकर राजनीतिक मंच पर अपनी कर्तव्यपरायणता के उत्तरदायित्व को बड़े साहस से निभाया। उसने अपनी निष्ठा और दृढ़ता से अपने सैनिकों को कर्तव्य बोध, प्रजा को आशावादी और शत्रु को भयभीत रखा। अकबर मेवाड़ की स्वतंत्रता समाप्त करने पर तुला हुआ था और प्रताप उसकी रक्षा के लिए। और दोनों की मनोवृत्ति और भावनाओं का मेल ना होना ही हल्दी घाटी का युद्ध। ये बड़ा फेमस युद्ध हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून पंद्रह छिहत्तर का कारण बना, ठीक है। अकबर के प्रतिनिधि मानसिंह और महाराणा प्रताप के मध्य ऐतिहासिक हल्दी घाटी राजसमंद का युद्ध लड़ा गया, परंतु इसमें मानसिंह प्रताप को मान्य बंदी बनाने में असफल रहा। वहीं प्रताप ने अपने प्रिय घोड़े चेतक की पीठ पर बैठकर मुगलों को ऐसा छकाया कि वे अपना पिंड छुड़ाकर मेवाड़ से भाग निकले। यदि हम इस युद्ध की परिणाम को गहराई में देखते हैं तो पाते हैं कि पार्थिव विजय तो मुगलों को मिली, परंतु वह विजय पराजय से कोई कम नहीं थी। इतिहासकार डॉक्टर के एस गुप्ता की इस संदर्भ में टिप्पणी है कि परिस्थितियों और परिणामों को देखते हुए कहा जा सकता है कि हल्दीघाटी युद्ध में अकबर विजयसी प्राप्त न कर सका। ठीक है, जो ये कहीं कहीं लिखा होता है ना, कुछ लेखकों ने लिखा है कि हल्दी घाटी का युद्ध अकबर ने जीता, ये जीता ही नहीं था। महाराणा प्रताप को विपत्ति काल में उनके मंत्री भामाशाह ने सुरक्षा संपत्ति लाकर समर्पित कर दी थी। इस कारण भामाशाह को दानवीर और मेवाड़ का उद्धारक कहकर पुकारा जाता है। राणा प्रताप ने पंद्रह सौ बयासी के दिवेर के युद्ध में अकबर के प्रतिनिधि सुल्तान खां को मारकर वीरता का प्रदर्शन किया। मतलब देखो, इसके बाद भी राणा प्रताप ने पंद्रह सौ बयासी में दिवेर का युद्ध जो हुआ था उसमें सुल्तान खां को मार दिया था। प्रताप ने अपनी जीवन काल में चित्तौड़ और मांडलगढ़ के अतिरिक्त मेवाड़ के अधिकांश हिस्सों पर पुनः अधिकार कर लिया था। प्रताप के विभिन्न समय में कुंभलगढ़ और चावंड को अपनी राजधानी बनाई थी। प्रताप के संबंध में कर्नल जेम्स टॉड का कथन है कि अकबर की उच्च महत्वाकांक्षा, शासन निपुणता और असीम साधन, ये सब बातें दृढ़ चित्त महाराणा प्रताप की अदम्य वीरता, कीर्ति को उज्जवल रखने वाली दृढ़ साहस और कर्मठता को दबाने में पर्याप्त ना थी। ठीक है, अरावली में कोई भी ऐसी घाटी नहीं जो प्रताप के किसी न किसी वीर कार्य, उज्जवल विजय या उससे अधिक कीर्ति युक्त पराजय से पवित्र ना हुई हो। हल्दी घाटी मेवाड़ की थर्मोपल्ली और दिवेर मेवाड़ का मैराथन है। तो मेवाड़ की थर्मोपल्ली किसको कहा जाता है? हल्दी घाटी को। और मेवाड़ का मैराथन दिवेर को कहा जाता है। अतएव स्वतंत्रता का महान स्तंभ, सदकार्यों का समर्थक और नैतिक आचरण का पुजारी होने के कारण आज भी प्रताप का नाम भारतीयों के लिए आशा का बादल है और ज्योति का स्तंभ है।
स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महाराणा प्रताप असंख्य भारतीय देशभक्तों के लिए स्वतंत्रता के पुंज बने रहे। प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी पंद्रह सौ संतानवे के मध्य पश्चात उनके पुत्र अमर सिंह ने मेवाड़ की बिगड़ी हुई व्यवस्था को सुधारने के लिए मुगलों से संधि करना श्रेयकर माना। इनकी और जहांगीर की संधि हुई हो गई थी। 1615 में जहांगीर के प्रतिनिधि पुत्र खुर्रम के पास संधि का प्रस्ताव भेजा अमर सिंह ने, जिसे जहांगीर ने स्वीकार कर लिया। अमर सिंह मुगलों से संधि करने वाला मेवाड़ का प्रथम शासक था। मतलब महाराणा प्रताप तक किसी ने भी घास नहीं डाली थी मुगलों को, ठीक है। संधि में कहा गया था कि राणा अमर सिंह को अन्य राजाओं की भांति मुगल दरबार की सेवा श्रेणी में प्रवेश करना होगा, परंतु राणा को दरबार में जाकर उपस्थित होना होना आवश्यक ना होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं महाराज राणा जयसिंह ने मेवाड़, ये सोलह सौ बावन से अस्सी तक रहे हैं। मेवाड़ की जनता को दुष्काल से सहायता पहुंचाने के लिए और कलात्मक वृत्ति को प्रोत्साहन देने के लिए राजसमंद झील का निर्माण करवाया। राज सिंह ने युद्ध नीति और राज्य हित के लिए संस्कृति के तत्वों के पोषण की नीति को प्राथमिकता दी। वह रणकुशल, साहसी, वीर, निर्भीक शासक था, जिसमें कला के प्रति रुचि और साहित्य के प्रति निष्ठा थी। मेवाड़ के इतिहास में निर्माण कार्य और साहित्य को उसके समय जितना प्रश्रय मिला, कुंभा को छोड़कर किसी अन्य शासक के समय ना मिला। तो कुंभा के बाद कौन आए थे? ये हैं राणा जयसिंह हैं, इनके उसमें मिली है निर्माण कार्य, साहित्य, ठीक है। औरंगजेब जैसे शक्तिशाली मुगल शासक से मैत्री संबंध बनाए रखना और आवश्यकता पड़ने पर शत्रुता बढ़ा लेना राज सिंह की समयोचित नीति का परिणाम था, ठीक है। तो ये महान सिसोदिया वंश का विवरण खत्म होता है। अब हम लोग कछवाहा वंश पढ़ेंगे, तो उसको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए और धन्यवाद।